कि आप सभी अनदाता साथियों को केन मोर्या का सत्त नमन मेरे प्रिया अनदाता साथियों जैसा कि आप देख रहे हैं कि जून का महीना सुरू होने वाला है और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि जून में कौन-कौन सी फसले लगाएं ताकि उस पे आपको अधिक बच अच्छत होशक्त उससे पहले मैं आपसे यह उमीद करता हूं कि जून में हमोमन जितनी भी फसले लगाते हैं लगबग बारिस की फसले लगाते हैं तो इसके लिए आप सभी लोग यह त्यारी ज़रू दख्ये कि जून में जो भी फसल लगाएंगे उसे मेड़ पे में लगे होंगे तो आईए जानते हैं कि जून में कौन-कौन सी फसले बोई जाती हैं उससे पहले जी चैनल को आपने सस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सस्क्राइब जरू कर लें जी हाँ किसान भाईयों मिर्च का जैसा कि आप देख रहे हैं किसान भाईयों मिर्च की खेती हमारे जून में मद्यप्रदेश हो गया ये आपका और भी बहुत सारे जगे हैं जहां मिर्च की बड़ी पैमाने पे खेती समय लगा जाती है किसान भाईयों मित्र की खेती करत का प्रयोग करें यह एक फंगल फंगस की दवा है जो जड़ यानिक बीमारियों को दूर करती है तो इसका प्रयोग खेत की अंतिम जुताई करते समय ज़रू करें जिससे आपको जड़ गरन की समस्याओं पर काफी कंट्रोल मिलेगा मिर्च में रोग रोधी बरायटी का चैन करें रोग रोधी बरायटी का चैन करें और इसे भी पानी निकासी की समचित व्यवस्था करने के बाद ही लगाएं किसान भाईयों मिच लगाते समय नीम के तेल का प्रयोग नीम का तेल का इस्टोर अपने पास ज़रूर करें जिसे आप अमोश्य और पोडिमा के एक दिन जाएं वो उनका रोग धीरे-धीरे कम होगा प्रयास यह करें कि अधिकांस्ता जैविक प्रोडक्टों का प्रयोग करें खेतों में दूसरी फसल की बात करें तो वह है खीरा की बड़े पैमाने पर खेती होगी हमारे जून महिने में 22 वाले खीरे बड़े तरी से लगाए जाएंगे इसको लगाने के लिए भी मचान विधी का प्रयोग करें हाइबरीड बीज का चैन यदि आप करते हैं तो हाइबरीड बीजों में उत्पादन आपका ज्यादा होता है आप चाहें तो देशी बीज भी अपने हां लगा सकते हैं यदि आप घर का बीज लगा रह लगी बिना मचाने के यदि आपने इसे लगाया तो नुक्षान हो शकता है पाली निकासी की उचित बेवस्ता इसमें भी करनी है और खेत की तयारी करते समय खेत में फंगी साइड पाउडर जो फंगी साइड पाउडर हो इसमें थोड़ा सा रूट की प्रावलम कमाती है तो फंगी साइड पाउडर डाल करकरके खेत की जुत्याई बढ़िया से कर लें इसके बाद हम बात करते हैं तमाटर की बसाती टमाटर भी जून में लगाया जाएंगे बहुत सारे हमारे किसान अगयती टमाटर लगाना सुरू करेंगे मेड पे इसे भी मेड़ पे आती हैं और अपने पास यदि आप जून में लगाएंगे तो सिलीका बेस प्रोडक्ट जिसमें आथोसिलेसिक एसिड जो इस्प्रे करने के बाद आथोसिलेसिक एसिड के रूप में मिलता है उसका प्रबंद जरूर करें ताकि गर्मी से जो गर्मी पड़ती है उसके कारण आपके पोधे खराब नहों यदि ये करते हैं तो आपको बड़िया फायदा हो शकता है इसके अलावा हम बात करेंगे करेले की खेती के बारे में करेले का रेट लगवक्त ठीक ठाक रहता है इसमें तो तीन चीजें ध्यान देने वाली बाते हैं यदि आपके खेत में एक की पहचानी होती है करेला आपका जड़ से सुखना सुरू करता है और जड़ें उखाड के आप देखते हैं तो उसमें छोटी छोटी गाठें पाई जाती है उस पर कोई बहुत आई दवा फंगस की किसान डालता है लेकिन वह कंट्रोल नहीं होता है तो उसके लिए खेत की का समय अनकीखले निम का तेल या फिर कुछ भी न मीले तो निम की अधिकादिक पकी डालकर का छूता ही करें दीरे धीरे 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 आपका अनिमा झुट कंट्रोल और इसमें बैक्टीरियल प्रोडक्ट जदूद मिंस फिसन होता है इसके पाद से उन्यमें हमादा Навального के फसलों का रेट नहीं मिल पाया अब लागडाउन खुल दा है दे दे छूर दी जा रही है तो इसकी खेती भी आप कर सकते हैं इसके साथ कदू और पेठा पेठा की भी खेती आप कर सकते हैं पेठा भी आप लगा सकते हैं जिससे जिसका बनता है मिठाई बनाने के काम में आता है और भी बहुत साइप but यृइप तो इसको भी आप क्यारियों पर लगा सकते हैं आप चाहें आप यह जहाते तो यह उसे भी लगा सकते कोई दिक्कत की दिक्कत नहीं इसके बाद अम बात 누ら भाती कुरहां जाता देक कमें तो न्यूब्य, जया जाता है और फिर बाइस में पसंद किया जाता है मित्रों इसके बाद पपीते की खेती जुन महीने में जिन लोगों ने अभी तक पपीता नहीं लगा है जुन महीने में पपीते की खेती भी आप कर सकते हैं पपीते की खेती करते समय इसे एक तो बेड़ पे लगाया जाता है आप सभी लोग जानते हैं भूमी में अधिक अधिक आप गोबरी खाक डालें रूट गार्ड का प्रयोग इसमें भी करें रूट गार्ड का प्रयोग आप करेंगे तो आपको बहुत ही जादा बड़िया रिजल्ट आपको देखने क मिलेगा इसके हम बात करते हैं इसके बाद गोबी की खेती के बारे में इस समय पस्वी उत्तर प्रदेश के साथ साथ बहुत सारे हमारे किसान ऐसे हैं जो इस समय पत्ता गोबी और फूल गोबी की नतरी तैयार कर लिये हैं और जून में लगाना सुरू करेंगे जून में यादि पत्ता को भी और फुल को भी लगाते हैं तो जैसा कि आप जानते हैं बहतर की क्यारियों में इसे लगाएं पाने निकासी की सम्चित ब्यवस्ता करें इसके साथ सबसे बड़ी सबस्ते आएगी इसमें इल्ली की गिडार आती जिसे आप गिडार कहते हैं उसके लिए के तेल का प्रबंधन करें धूप में बहुत सारे केमिकल फेल हो जाते हैं अधि नीम का तेल आप सुरू से प्रयोगे करेंगे अपने फसलों पर तो आप पाएंगे कि आपको उसके बहतर पेडाम देखने को मिलेंगे तो नीम के तेल से आप चाहें तो कंट्रोल कर सकते है थोड़ा सा इडवान समय रहना पुड़ेगा जिन लोगों ने अभी तक जिंजर की खेती नहीं किये अधरक की खेती नहीं किये जो किसान भाई अभी पीछे हो गया है चुकि इस महीने शुरूआत में बाईस हो रही थी तो बहुत साह लोग नहीं लगा पाएं 15 जून से पहले पहले जिंजर की खेती कर लें 15 जून के बाद ये ठीक नहीं रहेगी इसके बाद विंस की खेती विंस की खेती जो हमारे किसान भाई विंस की खेती करते हैं जून में बहुत बड़े पैमाने पे विंस की खेती भी लगाई जाएगी विंस की खेती में बहुत जादे समस्य नहीं आते हैं इसमें गर का बीजो तो उसे सोधित करें बार्केट का बीजो तो सोधित करने क्या हो सकता नहीं पड़ेगी इसके बाँ हम कहते हैं लोगिया लतरा बो Singapore या फिर भी सब बरबटी कहते हैं लग बर्बबर इखेती भी इससे महीने आप कर सकते हैं बरबट्टी भी क्यारियों में लगाएं इसके साथ दूसरी फंसले भी जो होती हैं वो ले सकते हैं आप बरबट्टी की खेती भी आपको जून में दी लगाते हैं तो बहुत बढ़िया प्राफिट आपको देने में काम्याब होगी इसके बाद हम बात करते हैं ब मेडों पर करें जल निकासी की बढ़िया विवस्था करें जिसे आपके खेतों में पानी न लगए पानी लगता है तो आपकी भिंडी खराब हो शक्ती है इसके बाद हम बात करेंगे कासी लालीमा जो भिंडी की व्राइटी है जिसे लाल हृँंडी या फिर आयर रिच मुनाफा कमाया जा सकता है इसका बीज आप कासी सबजी अनुशन धान के अंदर की साइड पे जा करके वहां से नंबा ले करके आप इसका बीज मंगा सकते हैं या भी बहुत तारे किसान इससे भी ज़्यादे लाभानवित हो रहे हैं इसके साथ साथ हमारे इस जून के महीने में जहां जिनके पास जल की बिवस्था पानी की बढ़ियाए बिवस्था है वो शागों की खेती भी करेंगे पालक चुराई भी इस महीने आप कर सकते हैं लेकिन इसके लिए आपको पानी की बिवस्था होनी ज़ूदी है क्योंकि प किसान भाई प्याज की खेती करते हैं प्याज की खेती करने के लिए यह महीना उचित है और हमारे किसान भाई इस महीने प्याज की खेती भी कर सकते हैं प्याज की खेती भी आपको बढ़िया मुनाफा दे प्याज की खेती में बैक्टिरियल प्रोड़क्ट डालें जिसमें मिट्टी का भुरभुरापन होना बहुत ज़ूदी है इदी बलूई दोमट मिट्टी में नीचे जमने वाली जो नीचे बैठती हैं वो फसले बहुत ही अच्छी होती हैं इसके साथ साथ हम बात करेंगे जून भर मुफली बड़े पैमाने पर लगाई जाती है और बहुत सारे किसान इससे बहुत ज़्यादा बेनफिट लेते हैं तो आप मुफली यह दी खेती करना चाहते हैं तो मुफली भी इस महीने लगा सकते हैं इसके बाद अधिकलाब के लिए किसान भाईयों में बात क करूंगा काले चावल के बारे में काला चावल भी आप लगा सकते हैं इसका भी आपको डेर सूर्पे किलो के हिसाब से मिल जाएगा आराम से लेकिन इसे अपने खाने के लिए या फिर कुछ थोड़े से एरिया में लगाएं कि क्योंकि इसकी मार्केट अभी अभी नहीं है तो काफी बड़े पैमाने पर इसे न लगाएं और मित्रो ये वीडियो आपको कैसी लगी ये कमेंट बाक्स में कमेंट करके जब बताईएगा आपको कोई दिक्कत होती है तो आप हमें काल कर सकते हैं नमबर आपको मैं कमेंट बाक्स में दे दूँगा जै जवान जै किसा जै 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 बाक्स